दिवाली आ गई है तो थोड़ा सा साधान होना जरूरी है क्योंकि पिछली बार दिवाली पर कई बच्चे और बुजरुग मिठाई खाने से बिमार हो गए थे तो इस बार सरकार ने 1 अक्तूबर 2023 से कमपलसरी कर दिया है कि बिना एक्सपाईरी डेट लिखे कोई भी दुकांदार मिठाई नहीं बेच पाएगा अगर कोई दुकांदार ऐसा करता है तो उसे 3 साल की जेल और 5 लाग का जुर्माना भरना पड़ेगा आप भी अगर मिठाई खरीदने जाते हैं तो सबसे पहले चेक कीजिए कि एक्सपाईरी डेट लिखी है या नहीं अगर बिना एक्सपाईरी डेट लिखी आप मिठाई खरीदते हैं तो उसका मुआबजा आपको नहीं मिलेगा और अगर आप expired date लिखी वाली मिठाई खरीदते हैं और उसके बाद आपको कोई problem होती है या आपकी तवियत खराब होती है तो उसका मुआबजा आपको दुकानदार देगा और अगर आपके जाने में कोई भी मिठाई वाला ऐसा करता है बिना expired date की मिठाई बेशता है तो उसकी complaint आप अपने ही डिश्टिक के food and supply department में कर सकते हैं अगर वो भी नहीं सुनते तो आप consumer helpline number 1800 114000 पर call कर उस दुकानदार की शिकायत करें जो बिना expired date लिखे मिठाई वेच रहा है